इसे ऐसा कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं, 19 जून विश्वास की घोशना, मैं घोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असधारन और आलोकिक हूँ, मैं घोशना करता हूँ कि मेरी जीवन पर सुख का अभिशेक है, इश्वर सदा मेरे सामने है, उसने टेड़े मेरे स्त आनों को सीधा किया है, उसका जुआ आसान है और उसका बोज हलका है, मैं संगर्ष नहीं करता, जो पहले मुश्किल हुआ करता था, वो अब मुश्किल नहीं है, मेरी जीवन पर इश्वर की कृपा और आशिरवाद ने बोज को हलका किया और दबाब को दूर किया, मैं बार और हमेशा के लिए उसको समर्पित करता हूँ, क्योंकि वो मेरी देखभाल चोकसी और प्यार से करता है, यह मेरी गोश्ना है, दीवियस्वस्ती की स्विकाररोकित, ऑश्वर्य दीवियस्वस्ती मेरा सभाव है, इसलिए मैं इस दुन्या के तत्वों के अधीन नहीं और मेरे शरीर पर सिर्दर्द, भुकार, मदुमे या किसी भी तरह की बिमारी का प्रभूतव या नियंत्रन नहीं हो सकता है। मैं इश्वर और मानवजाती का क्रीपा पात रहूं। मैं वहीं बोलता हूं जो मैं देखना चाता हूं न की जो मैं देखता हूं। मैं एक अनमोल बीज हूं। मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमेन पर लगाया गया हूं। मैं अपने प्रभू के दरबार में ताड और फलता फुलता रहूंगा मेरा पत्ता मुर जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वो येशु के नाम में समिर्द होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसीहा येशु में हर आद्मयतिक आशिरवात का प्राप करता हूँ मैं एक आत मैं अपने आत्मा और मेरा उंतर्मन एक बहुती शरीर से बोलता हूँ, इश्वर का विनाशी जीवन मेरी जीवन में हमेशा सपष्ट और व्यक्त होता है। मैं अपने शरीर के हर विवरन के लिए जीवन बोलता हूँ, मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ, परिपुर्ण बनो, मसीहा के मनोभाव की तरह और मैं तुभे परमेश्वर के वचन से सरेकित होने की आग्या देता हूँ, मैं अपने स्तायों और नसों से जीवन बोलता ह के लिए बात करता हूं मैं अपनी किड़नी लीवर और अक्नशायों को पुर्णता बोलता हूं मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हडिया जोर और काटिलेज सरेकित मजबूत और डिड़ है मेरे पूरे उपरे और नीचली अंग उतकृष्ट रूप से कार्य करते हैं मेरी आके स्पश्ट रूप से और पुरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बैतरीन मेरी तवच्चा एक नवजा शीश्यू और इश्वर की सुनदर्ता की तरह चिकनी स्वस्थ है मेरे बालो के रोम कज गए है मैं अपने बालो को स्थिर रहने की आग्या देता और जहां वृद्धी की अविशक्ता होती है मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूँ मेरे दात, मसुडे, जबडे की हड्या और तंत्री का और रक्त की आपुर्ती सभी स्वस्थ, मजबूत और परिपुर्ण है मेरे सभी हार्मोन और निरोकेमिकल ट्रास्मीटर एक दुसरे के साथ पुर्ण समझाय में है और अपने कारियों को स्वर्मन्य रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खात पदार्तों को पचाने अफशोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम है और चयापची अफशित उत्पाद नीमित रूप से उसरजित होते है मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शितलता, गपशप, आलस, अधिक, नींद, सुस्ती और भादियकारी खरीदारी में सभी प्रकार के व्यसनों, शराब, निकोटिन, ड्रक्स, दिव्यत धातुपान, अत्यदिक भाग को कैद करता हूं और मसीहा की आग्या करीता में लेता हूं जैसे येशु वैसे ही मैं, इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है वो मेरे लिए जीवन और चंगाई है, इसलिए खात पदार तो दूल और जानवरों आदी अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है, इश्वर ने मुझे इन सारे चीजों पर अधिकार दिया है, मेरा प ब्रून की रक्षा और पोशन कर रहा है, मेरे शरीर का हर अंग हर कोशी का पुर्णता में कार्या करता है, जिसके लिए इश्वर ने इसे कार्या करने के लिए बनाया है, और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विकृती को येश्यों के नाम पर मना करता हू आमेन, मेरा संपुर्ण मानव शरीर रचना विज्ञान चया पची और शरीर क्रिया विज्ञान मसीह येशु में परिपुर्ण है, महीमा हालेलुया, आमेन पिता इश्वर मुझे प्यार करते है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ, पुत्र इश्वर मुझे प्यार करते है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ, आमेन